ये है फिल्ड ड्रेन लाइन मशीन ये मशीन एक सकती साली 4x4 टेक्टर से ओपरेट होती है इस टेक्टर के पीछे लगे एक हाइड्रोलिक टूल में पाइप को डालकर जमीन में 4 फिट तक अंदर दबा दिया जाता है ये इसलिए किये जाता है क्योंकि जब बारिस में खेतो होता है तो पानी सूखता नहीं है इस समयस्या से निपटने के लिए खेत में हर 40 फिट की दूरी पर इन पाइपों को अंडरगाउंड किये जाता है इन पाइपों में छोटचोटे छेद होते हैं जिससे ही है पाइप खेतों का सारा पानी अपने अंदर सोक लेते हैं और ख पाइपों की मदद से खेत से बार चला जाता है इसी ओर वीडियो देखने के लिए हाइटे को सस्क्राइब कर दो जेहिन